तो गाइस आज हम सेम सेम के 256 लीटर फ्रोस्ट फ्रीड वर्डोर कन्वेट्रिवल फ्रीज इन्वेटर रेफ्रिजेटर के बारे में आपको बताएंगे लुग वाइज बहुत ही अच्छा दिखता है यह आपका टमप्रेचर है कि फ्रीज की टमप्रेचर कितनी करने का यह टन प्रेस ऑप्शन दिया है लुग वाइज कुछ इस तरह का दिखता है साइड वियू ब्लैक है और यह सामने है कार्वन ब्लैक जो पैंसिल की नोपकी होती है उसी टाइप से कलर क्या है कुछ टेक्शर टाइप से कलर है और बैक साइड कुछ इस तरह का दिया है यह आप देख सकते हैं नीचे कंप्रेशर लगा है और इस तरह का ओपेन है नीचे साइड और साइड व्यूव का जो माटेरियल है टेक्शर में है आप देख सकते हैं अब इसके फंक्शन की बात करेंगे पहले आपको फ्रेंट व्यूव दिखा दें कुछ इस तरह का दिखता है कि यह सेमसेंग का थ्री स्टार है कि 256 लीटर का कि यह देखे कि कंवर्टिवल फ्रीजर है अब हम इसको उपर का शेशन दिखा देते हैं कुछ इस तरह का है आपको दो कि दो दो बॉकस मिलेंगे और इस नहीं जो है ऑट जमाने के लिए इसमें आइसक्रीम के लिए ऑप्सन दिया है और इसमें इपार में जो साइड हो में जम जाता है बद वह नहीं जमता इसमें जब किसी पाकेज या बोटल यह डिबे में रखेंगे तब भी आपको फ्रेज्ड होगा ठीक ना जैसे इसमें रखते हैं वर्फ तो यह जैंब रहा है लेकिन अगर ऐसे में वर्फ नहीं जमेंगा किसी चीज में किसी भी अब्जेक्ट में अंदर रखेंगे तब यह बर्फ जमेंगा जैसे इसमें बॉटल एरी कुछ भी अब जैसे इ पेजिटेबल रखने के लिए आस समान रखने के लिए यह बॉटल के लिए रूज स्पेस है इसमें नीचे आपको अगर बॉटल रखते बताते हैं तो नहीं आ रहा है ठीक है तो यह चोटे-चोटे बॉटल के लिए यहां अपने साब से अंडे या नीगू कुछ भी रख रही कुछ नमान है अपने हивается हाले एक दो थीन चार चार आपको ऐसे तरह से मिल जाता है पर यहां भी आपको त्रे जोई एएख दो थीन और नीचे वाले में चार और ये कि शितरह है । जुक्指 दरखे अपने हम करके आपको दिखाते हैं इसका function कैसे व्रक करते है तो कि देखिए अब यह हमने प्लैक लगा दिया है तो यह ओन हो गया है तो अंदर की ओर दिखा दें तो देखिए लाइट जलने लगा है यहां पर LED लाइट दी हुई है बाकी इस तरह के दिखता है अंदर से लुक ठीक है यह देख लीजिए आपको इतना वाइट मिलता है यह अब उपर में देख लेते हैं उपर में लाइट नहीं दी है कोई सा ऐसे ही आपको मिलेगा इसका कित्ता वाइड एंगल होता है यह है इस तरह का दिखेगा ठीक है अब फंक्शन के बारे में जानते हैं यह फंक्शन है ठीक है यहां पर लिखा है फ्रीजर पावर फ्रीज तो अब देखिए अब यह है यह जो माइनस में दिया है यह उपर वाले के लिए ठीक है और यह जो दिया है प्लस वाला वो नीचे वाले के लिए ठीक है तो अब यह function चलते हैं अगर आपको normal temperature रखना है तो उपर वाले के लिए माइनस 19 है और नीचे वाले के लिए ठीक है अब अगर कोई ठीक है अब इसे कैसे यूज करते हैं तो यह बटन दिया है यहाँ पर ऐसे करके तो हम इसको ऐसे दवाएंगे तो यह उपर नीचे होगा तो हमको माइनस 19 करना ठीक ना और इसे कि अध्री में लाना थ्री डीग्री इस टीक है तो इस तरह कर यह वाले के लिए यह बटन ठीक है और इस वाले के लिए यह साइड वाला ठीक है और अगर जैसे महमान में बगएर आ जाते हो जल्दी 10 से 15 मिनिट में आपको चिल्ड या बर्फ जमाना है इस वाले के लिए उपर वाले के लिए तो आपको ये फंक्शन में जाना पड़ेगा तो इस फंक्शन में जाने के लिए जल्दी चिल्ड करना है या बर्फ जमाना है तब इसमें ये फंक्शन काम करेगा तो ये फंक्शन कैसे आएगा जब इसको 3 तक प्रेस करेंगे तो यह ऐसे आ जाएगा ठीक है तो यह देखिए यहां पर लाइट जल गया और यह हो गया माल लीजे आपको इसको आफ करना है तो इसमें फिर वही प्रेस 3 सेकट तक दवाए रहिएगा तो यह उफ हो जाएगा ठीक है ते देखिए आफ हो फ्रीजर अगेश्चे वाले करने तो यहाला है उसके लिए तो इसमें भी प्रैस्ट दवाए रहिएगा जो इसंट दमाएंगे यहाले में आजाए में ठैक है यह नीचे वादी के लिए फॉस्ट चिल करने के लिए अब जैसे थंडिक अगर आपको नॉर्मल रखना है मान लिजे नहीं जमाना है कुछ भी सिर्फ फ्रीज बनाना तो फ्रीजर बनाना है तो इसके लिए यह वाले फंक्शन में जाना पड़ेगा तो इसको आप 3 सेकंड तक प्रेस करिए यह तो इस में आ गया है और इस से यह वाले को और आप कर दोगेज़ें । अगर इस भूल गया है यह वाले वाले फंक्शन के वाले खास्ट के और इसके लिए फंक्शन है और नीचे वाले के लिए जल्दी चिल्ट करना है तो यह वाला function है 3 seconds तक आप इसे प्रेस्ट करिएगा अगर उपर वाले के लिए बर्फ जमाना है तो फिर कहते हैं यह वाले function में जाना पड़ेगा तो इसके लिए यह वाला की दावाना पड़ेगा 3 seconds ठीक है अब और फिर जब हटाना होगा तो इसी को फिर प्रेस करेंगे नॉर्मल करने के लिए और इसे यहां वाले को नॉर्मल करने के लिए इस वाले में 3 सेकेंड ठीक है और और जब धंडी और बगार है जब आपको फ्रीज करना है तो बस फ्रीजर बनाना है तो कहते हैं इसको नॉर्मल यह वाले में ठीक है तो तो नॉर्मल टमप्रेचर माइनस 19 उपर वाले के लिए और नॉर्मल टमप्रेचर 3 डिगरी नीचे वाले के लिए ठीक है तो हम इसको हटा देते हैं तो प्रेस तीन सेगेंड तक ऐसे प्रेस दबाए रहेंगे यह आ गया ठीक है अब इससे हम नॉर्मल कर देते हैं इधर वा होता है और इन विल्ड होता है इसमें स्टेपलाइजर और यह जो इसका कंप्रेशर है वह इन वैटर डिजिटल इन वैटर कंप्रेशर है ठीक है थ्री स्टार का है यह पावर सेविंग के लिए होता है जित्ता इस्टार होगा उत्ता पावर सेविंग करेगा ठीक है और इसम प्राइस की बात कर लिया जाए तो यह मुझे 26,499 रुपे इसका मिला है फिलिप कार्ट से और इसका प्राइस घटता बढ़ता है आप देख लीजेगा यह दो कलर में आता है एक सिल्वर एक कारवन ब्लैक में लीटर के एवेलवल हैं 300 उससे कम के भी है तो मैंने यह 256 लीटर का लिया हुआ है जो आपके सामने है मेरे वीडियो में कुछ इंफॉर्मेशन आपको मिली हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर ज़रूर करेज़बन नहीं अईड़ लाईबे सद्सक्राइब लाइ Rinand apply जो में लाइक हुआ है जो